So hey guys, welcome back to Soul tournament and update video. बाकी आज B G I S semifinal का डे टू था, जो कि अभी भी मैचेस चल रहे हैं। जो भी पॉइंट टेबल होगा वो आपको पोस्ट में अपडेट मिल जाएगा। बाकी टीम सोल ने सैनॉक के मैप में चिकन निकाला है और नाइन फिनिशेस के साथ चिकन निकाला था। काफ़ी अच्छा चिकन निकाला है, तो देखना आपको मज़ा आएगा। और मिरामर में भी काफ़ी अच्छे फिनिशेस निकाले थे। I think hashtag three आते हैं मिरामर में और कुछ अच्छे फाइट्स भी आज लिए थे। तो चलते हम सीधा मैच की तरफ।
पास आया और अब इस मुकाबले में ये सर्कल उनको बहुत ऊपर लेके जाने वाला है।
मुझे लगता है हैदराबाद हाइड्रास के पास भी पूरा एडवांटेज रहेगा क्योंकि और बहुत आसानी से उनको भी खत्म किया गया। ग्लोबल ई स्पोर्ट्स के पास भी जोन का एडवांटेज है, लेकिन कहीं ना कहीं अगर जोन आगे जाता है, ये बहुत एक ओपन iqoosoul, एक तरफ वोल्टेक्स और तीसरी तरफ टी एच डब्ल्यू जो आना चाहते थे, बट वो भी जोन के बाहर अभी खतरे में।
बहुत ही कन्फाइंड स्पेस में अब टीम रेकनिंग फंसती हुई नजर आएगी और ऐसे में वॉल्टेक्स वो बिल्कुल भी गलतियां करेंगे नहीं। हर्टर्स को डाउन किया गया, वाइपर वो एक लौते खिलाड़ी जो सर्वाइव करेंगे और उनको भी टेक डाउन किया गया। ग्रेविटी जॉर्ड वो ऑलरेडी हील बैटल कर रहे थे और यही वो कारण भी कि दो खिलाड़ियों ने डायरेक्टली स्लैम इन कर दिया सर्कल के अंदर। उन्नीस फर्स्ट एड्स उनके पास अभी भी मौजूद रहने वाली है और देखना ये कि वहां से वो कितने अंक निकाल पाएंगे। बट टीम इंसेन, चलिए कम से कम इस मुकाबले में वो प्लेसमेंट, बट अब टीम वॉल्टेक्स उनको अगर सर्कल के अंदर जाना है तो वो साइडलाइंस उनको क्लियर करनी पड़ेगी और वसीस्ता ई स्पोर्ट्स वो उनको रोकने के लिए पूरी तरीके से तैयार।
जी हाँ, बट मैं वोल्टेक्स को देखना चाहूंगा। अब नंबर्स गेम का एडवांटेज नहीं है उनके पास, सिर्फ दो ही प्लेयर्स बचे हैं और टी एच डब्ल्यू के बचे
अपना जो वजूद है वो दिखाते हुए एक नॉक वहां पे निकाला गया है। देखना ये कि फिनिश क्या वो भी उनके खाते में जाएगा। और iqoosoul देखिए ऊपर वाला सब देख रहा है और ऊपर से iqoosoul वो एडवांटेज को पूरी तरीके से अपने खाते में लेके जाएंगे। सात फिनिशर उनके पास हो चुके हैं, ये चिकन डिनर भी उनके पास ही जाता हुआ नजर आ रहा है। बस सवाल यही कि कितने और फिनिशेस वो यहां से निकाल सकते हैं। वसिस्टा ई स्पोर्ट्स उनके एम जे जो हील बैटल करते हुए नजर आएंगे, बट वहां पे वो डाउन किए गए। टी एच डब्ल्यू दो खिलाड़ी जो एजेस पे मौजूद हैं और इसी बीच रेज गॉड जो व्हीकल लेके सर्कल के अंदर आ चुके हैं और वहीं पर बैठे हुए हैं। देखते हैं कि क्या उन्होंने वोल्टेक्स को स्पॉट कर दिया, एक प्लेयर को स्पॉट करेंगे, डाउन करेंगे और रेज गॉड ये पहला फिनिश अपनी टीम के लिए निकालते हुए, but T H W sideline से उन्होंने उनको स्पॉट किया और उनका
उसको नीचे आना पड़ेगा। सवाल ये बनेगा कि गाड़ी उनके पास, बट अभी के लिए तो वो रुक ही नहीं रहे, उतने फ्रैग्स वो निकाल चुके हैं उस हायर ग्राउंड एडवांटेज से। सात उनके पास, आठवां वहां पे नॉक है, वो भी कंफर्म कर सकते हैं काफी जल्दी। चलिए कंफर्म किया उन्होंने, आठ फ्रैग्स ऑलरेडी। बस सवाल यही है क्या नीचे आ पाएंगे अगर जरूरत पड़ी तो।
देखिए मुझे बी एम पी एस का वो फाइनल्स का मुकाबला याद आता है जहां पे ऐसा ही कुछ सर्कल बना था और फिर वो तीन खिलाड़ी, देखना यह है कि उनके पास कितनी फर्स्ट एड्स।
देखिए ग्रेविटी का सामना तो iqoosoul को भी करना पड़ेगा और किया भी सही। मान्या नीचे गए, इंफॉर्मेशन दी अपने अपोनेंट की। साइरैक्स डाउन करने का मौका है, वो फिनिश निकाल सकते हैं वहां पे।
जी हाँ, वहां पे निकाला भी गया। मैं बस देख रहा था कि क्या उनकी पोजीशन रिवील्ड आउट हुई थी मान्या के द्वारा जब उन्होंने जंप किया, और जी हाँ उन्होंने देखा वहां पे एनिमीज अहेड ऑलरेडी मार्क किया जा चुका है। एक और फिनिश आप सोचिए कि साइरेक्स वो दिला के गए अपनी टीम को।
रोनी की बात करें, वो भी जंप करने की कोशिश कर रहे हैं। देखिए ये बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग मूवमेंट अब इस मुकाबले का हो चुका है। हालांकि जो व्हीकल है वो भी मौजूद है और मैं इसी चीज की चर्चा कर भी रहा था कि व्हीकल का भी इस्तेमाल किया जा सकता है नीचे उतरने के लिए। ग्रेविटी जॉर्ड वो अपनी टीम को पांच इंपॉर्टेंट प्लेसमेंट के अंक दिला के गए और टीम iqoosoul उनके पास अब कोई भी दूसरा रास्ता बचेगा नहीं। पोजिशनिंग रिवील्ड है साइरेक्स की और उनको टेक डाउन किया जाएगा और टीम iqoosoul पिछले
भी लेकर गए थे। पर इन सब के बीच में iQOOSoul versus Global Esports, finally उनकी फाइट की शुरुआत हुई। निंजा बॉय नॉक करके वो समाप्त कर दिए गए। वो तो खैर नॉक पड़े हुए दिखाई दिए और मुझे लगता है कि डेस्ट्रो वो कहीं होंगे और वहां से वो हील बैटल कर रहे होंगे।
हम्म देखिए यही करते हैं मोगो, वो बाहर जाते हैं जोन के जहां पे नीड डाल रहे थे, लेकिन इतना ज्यादा फायदा वहां पे हुआ नहीं। चलिए मोक्ष प्ले जोन का शिकार वहां पे हुए, नकुल वो भी टिके हुए हैं। टीम तमलास के एक प्लेयर को डाउन किया, टीम iqoosoul वो कमबैक करना चाहते हैं इस मैच में। ऑलरेडी वो दो फ्लैग निकाल चुके हैं टॉप नौ के अंदर और अब डोमिनेशन पे जाती हुई iqoosoul.
मैं बस सोच रहा हूं कि ये सही सलामत जोन के अंदर पहुंचे तो पहुंचे कैसे, क्योंकि पिकार्डो पे आप सोचिए इतनी सारी टीम्स थी और जहां से इन्होंने रोटेट किया है भरमार थी टीम्स की, उसके बावजूद ये खिलाड़ी आगे पहुंचे और पांच फिनिशर्स ऑलरेडी उनके पास आ चुके हैं। चलिए उसको छह करिए, पर मान्या वो यहां पर पकड़े गए, नॉक निकाला गया, पर इन सब के बीच में जॉय, ये गलत समय है नॉक होने का, वो खिलाड़ी गिर के नॉक हुआ। देखना ये कि क्या वो रिवाइवल संभव हो पाएगा, जवाब रहेगा नहीं। डेविल वो समाप्त कर दिए गए और सेवन शोर एक बार फिर से उनके पास मौका था कि इस मैच में वो चिकन डिनर निकाल पाए, पर ये मौका एक बार फिर से हाथ से लगभग जाता हुआ दिखाई देगा। पर मैग्नेट वो तैयार है, पर नकुल ग्रेनेड को ज्यादा ही क्लोज कर बैठे
जी हाँ, रास्ते में चंदन ओपी उनका इंतजार कर सकते हैं। चलिए सर्वर का एक अच्छा स्प्रे डाउन किया, नकुल भी यहाँ पे होएंगे डाउन। सर्वर कूदते कूदते डाउन करा और iqoosoul इस रॉकेट को यहीं पे रोका गया इस मिरामार के मुकाबले में। बट सेवन शोर अब
दिया और उन्हें पता चला कि सामने टीम कौन सी। जी नहीं मान्या, उन्होंने एक बार फिर से वापसी करी है। मोलोटॉव से स्वागत किया जाएगा क्लच का और साथ ही साथ नकुल वो दूसरे छोर पर जहां पर बाकी जो दो खिलाड़ी बचे हुए थे उन पे प्रहार करने को तैयार, और वो ग्रेनेड एक बार फिर से ठिकाने पर।
वाओ
iqoosoul, लगता है एंकी की एक तरफा प्रहार चल रहा है इस पूरे फाइट में,
जी हाँ, और एफ एस वो क्लूलेस नजर आ रहे हैं कि उनको करना है तो करना क्या है। वहीं टीम iqoosoul की बात करें, दो खिलाड़ियों को खत्म करने के बाद एल ओ सी की जो फाइट है वो इनिशिएट हो चुकी है। यहाँ पे व्हीकल रनओवर्स किए जा रहे हैं और एल ओ सी उनकी मुश्किलें बहुत ज्यादा बढ़ाई जाएंगी। और देखना ये कि उनके खिलाड़ी कितने बचे। वही iqoosoul की बात करें, वो भी अब सर्कल के अंदर एंटर करते हुए नजर आएंगे और फ्रैगर वो एक आखिरी खिलाड़ी बचेंगे यहाँ पे। जी नहीं, इनके अलावा एक और प्लेयर बचते हैं जरूर। और देखना ये कि क्या वो ग्रेनेड सही ठिकाने पे जा सकते हैं, क्योंकि ब्रीदिंग स्पेस वो ज्यादा है नहीं iqoosoul के पास और हर दिशा से ग्रेनेड्स उनके ऊपर जाते हुए नजर आ सकते हैं।
और इन सब का सबसे ज्यादा फायदा आरू गेमिंग वो उठा सकते हैं अगर आतंकी वो सही समय पे नीचे आ पाए। हालांकि उन्होंने एक ग्रेनेड किया, रोनी एच पी उनकी कम हुई है, उस ग्रेनेड से थोड़ा डैमेज पड़ेगा। जी नहीं, डैमेज बिल्कुल नहीं पड़ा, पर डायनेसिस वो डाउन कर दिए गए।
वाओ,
फुजी को क्या किसी ने नहीं देखा?
थोड़ी देर पहले ही तो आपके सामने से वो खिलाड़ी निकल कर आया था, आपने नजरअंदाज किया और उसने ही आपके खिलाड़ी को नॉक करके फिनिश भी कर दिया। और मुझे लगता है आरू गेमिंग वो खुद भी वहां पर डाउन किए जा सकते हैं। जी हाँ, फुजी, उन्होंने आरू गेमिंग को भी डाउन कर दिया, वेरॉन वो भी समाप्त कर दिए गए। और आरू गेमिंग जिनके पास सबसे ज्यादा एडवांटेज होना चाहिए था इस फाइट में, अब बचती है मात्र एक खिलाड़ी आतंकी गेमिंग के साथ।
जी हाँ, ग्लोबल ई स्पोर्ट के खिलाड़ी ने वो नॉक निकाला जरूर था ओपनिंग, और उसके बाद फजी उन्होंने कुछ गलती की थी, वो आगे जाएंगे, वो जो फिनिश है वो भी सिक्योर करते हुए नजर आएंगे। लाइन ऑफ कंट्रोल खींची जरूर गई है फजी के द्वारा, और ये एक बेहतरीन क्लच मूवमेंट जिन्होंने यहाँ पे काफी बढ़िया तरीके से एग्जीक्यूट करके दिखाया। वहीं रोनी, उनका भी खात्मा में देखने को मिल जाएगा। iqoosoul उनका elimination, but global e sports.
क्या पता किसी प्लेयर को बचाए, बट पीछे से आगमन एक और टीम का। क्या iqoosoul iqoosoul spot कर पाएगी लाइफ क्राफ्ट को?
मान्या वो सोच रहे होंगे भाई मैं तो गाड़ी चला रहा था, ये एक फिनिश कैसे मिला।
<laughs>
पर मैं देख रहा था कि राइजन वही तो खिलाड़ी थे जिन्होंने कॉल दिया था कि आप सीधा स्लैम कर सकते हैं, और वो उस खिलाड़ी का कवर फायर आया नहीं क्योंकि वो दे नहीं सकते थे, कहीं से भी एंगल नहीं था जहां से वो अपने खिलाड़ियों को बचा पाते। पर वशिष्ठ, हमने पहले भी चर्चाएं करी है इस टीम की कि क्या शानदार ये टीम है।
सीधा मौका है यहाँ पे वोल्टेक्स के प्लेयर्स के पास कि वो नॉक करें यहाँ पे प्लेयर्स को। ग्लोबल ई स्पोर्ट्स मवी वहां पे डाउन, निंजा बॉय कोशिश कर रहे हैं कि फाइट में कुछ यहाँ पे कमाल करके जाएं, बट iqoosoul सीधा स्लैम करने की कोशिश, आते ही डाउन किया जाएगा साइरैक्स की तरफ से, और वो आगे भी बढ़ना चाहते हैं। नॉक प्लेयर को देखिए फिनिश करने की कितनी जल्दी है उनको, और वो फिनिश निकाला भी सही उन्होंने।
जी हाँ, पर iqoosoul नकुल वो नीचे मौजूद थे, वोल्टेक्स अभी तो वहां से गाड़ी आई थी, उसके बावजूद आप इतने ज्यादा ओपन से निकल कर गए। रॉनी उन्हें भी स्पॉट कर लिया गया। नकुल वो आखिरी खिलाड़ी अपनी टीम से आर्यन ऊपर मौजूद है, एक ग्रेनेड का सहारा लिया गया नकुल के द्वारा। और देखना यह कि जाते जाते वो अपनी टीम के लिए कुछ एक्स्ट्रा फिनिशेस लेकर जा सकते हैं, पर इन्फर्नो स्क्वाड उनका भी आगमन हो चला है और वो रैंडम ग्रेनेड थ्रो कर रहे हैं, उनको भी अंदाजा नहीं कि खिलाड़ी कहां कहां पर मौजूद है। पर नकुल, देखना यह है कि क्या वो एक भी खिलाड़ी को लेकर जा सकते हैं, जवाब रहेगा नहीं क्योंकि।
इंटरेस्टिंग था, इतनी मेहनत आपने करी है, इतना सारा आपने सफर तय किया, और सेमीफाइनल्स वीक नंबर वन के पहले मैच में हवा में आपको गिराया गया। काफी खराब शुरुआत, जीरो रिकॉइल की, बट iqoosoul.
बाकी आपको ये आज का चिकन डिनर कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। एंड कल मैंने वीडियो डाला था, लाइक बहुत सारे अपडेट्स उसमें दिए थे, मॉडल भाई का लो परफॉर्मेंस, फिर बी जी एम आई अवार्ड पे, एंड साथ में कैरी भाई लाइक जो कोलैब आ रहा है मिस्टर बीस्ट के साथ, उस पर मॉडल भाई का क्या रिएक्शन था, एंड बहुत सारे अपडेट दिए मैंने वो वीडियो में। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो आप लेफ्ट वाले वीडियो पे क्लिक करके जाके देख लेना। एंड आपको ऐसे ही वीडियो डेली मिलते रहेंगे, तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। एंड बस यही था आज का वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ ऐसे ही अपडेट के साथ। तब तक के लिए keep playing, keep supporting and bye.